कुछ सप्ताह पहले अन्य जिलों की ही तरह औरंगाबाद जिले में भी छाछठवीं BPSC की प्री परीक्षा का आयोजन किया गया था। वहां के रामपुर टोला धनहरा में एक सेंटर था, BL Indo Anglian public school. वहां इस परीक्षा का आयोजन किया गया था, लेकिन परीक्षार्थियों के हंगामे के कारण परीक्षा हो नहीं पाया था। परीक्षार्थियों ने आरोप लगाया था कि परीक्षा के पहले ही पेपर लीक हो चुका है। अब खबर है कि हंगामा कर रहे उन सभी परीक्षार्थियों पर एफआईआर दर्ज कराया गया है। एफआईआर क्यों दर्ज कराया गया है और आयोग द्वारा दोबारा परीक्षा ले लिया जाएगा या नहीं, उस पर आगे बात करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। जिस दिन यह सब हंगामा हो रहा था उस दिन भी हमने इसको लेकर वीडियो बनाया था। जो परीक्षार्थी उस दिन परीक्षा देने गए थे उन्होंने आरोप लगाया था कि व्हाट्सएप ग्रुप में प्रश्न पत्र का फोटो एग्जाम होने के पहले ही वायरल हो गया था। जब यह खबर अन्य परीक्षार्थियों में फैली तो वहां हंगामे जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई। इसके बाद एग्जाम सेंटर पर परीक्षार्थियों ने जमकर हंगामा किया। यह खबर पूरे बिहार में बहुत तेजी से फैली और इसके कारण अन्य जगहों के परीक्षार्थी भी आक्रोशित होने लगे। वहां पर सूचना मिलते ही औरंगाबाद के जिलाधिकारी भी पहुंचे। जिलाधिकारी के पहुंचने के पहले वहां मौजूद कर्मचारी छात्रों को लगातार समझाने की कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह का कोई पेपर लीक नहीं हुआ है, लेकिन परीक्षार्थी बात मानने को तैयार नहीं थे। जिलाधिकारी ने वहां पहुंचकर जांच बिठाने की बात पर परीक्षार्थियों को शांत किया। जिलाधिकारी की जांच रिपोर्ट में पाया गया कि वहां किसी तरह का कोई पेपर लीक नहीं हुआ था। आयोग के तरफ से भी दो सीनियर उप सचिव को औरंगाबाद भेजा गया था। बाद में जांच रिपोर्ट के अनुसार आयोग को रिपोर्ट भेजी गई और बताया गया कि छात्रों ने भ्रम की स्थिति पैदा किया, जिसके कारण पूरी की पूरी परीक्षा बाधित हो गई। उस परीक्षा केंद्र पर कुल 850 परीक्षार्थी परीक्षा देने गए थे, लेकिन हंगामे के कारण परीक्षा लिया नहीं जा सका। हंगामा कर रहे छात्रों को समझाने खुद जिलाधिकारी भी पहुंचे थे, लेकिन छात्रों ने परीक्षा देने से मना कर दिया था। अब 50 अज्ञात और 10 नामजद परीक्षार्थियों पर एफआईआर दर्ज कराई गई है। आयोग का मानना है कि इन छात्रों ने भ्रम की स्थिति फैलाई, जिसके कारण 850 परीक्षार्थियों का परीक्षा नहीं हो सका। हालांकि आयोग ने इन परीक्षार्थियों को राहत देते हुए कल इस बात का ऐलान किया था कि उस परीक्षा केंद्र पर मौजूद सारे परीक्षार्थियों का दोबारा एग्जाम लिया जाएगा। आयोग की तरफ से भी अभी परीक्षा की कोई तिथि तय नहीं की गई है, लेकिन कहा गया है कि उन अभ्यर्थियों के हित में आयोग इस परीक्षा को दोबारा कराएगा। यह तो अच्छी बात है कि आयोग दोबारा से परीक्षा लेगा, लेकिन हर परीक्षा में इस तरह की अफवाह उड़ना कैसे रोका जाएगा? हर परीक्षा में ऐसी खबरें आना मानो जैसे आम बात है। परीक्षार्थियों को भी सोचना चाहिए कि हर समय हंगामा करने से नुकसान उनका अपना ही है। वहीं आयोग को भी अपनी साख के बारे में एक बार सोचना चाहिए। उन्हें सोचना चाहिए कि आखिर BPSC की साख इतनी कैसे बिगड़ गई है कि हर एग्जाम में धांधली का आरोप लगता है। बिहार लोक सेवा आयोग के अलावा बीएसएससी यानी कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग को भी अपनी साख के बारे में सोचना चाहिए। बिहार कर्मचारी चयन आयोग का भी वही हाल है जो बिहार के अन्य आयोगों का है।
सात साल, आठ साल बीत जाने के बाद भी बीएसएससी भर्ती प्रक्रिया को संपन्न नहीं करा पाती है। भर्ती प्रक्रिया की बात को भी हटा दीजिए, एक एग्जाम तक नहीं ले पाती है। हर बार जब एग्जाम का डेट आता है तो कुछ नया बखेड़ा शुरू हो जाता है, कभी कोर्ट के कारण तो कभी बीएसएससी के अपने रवैया के कारण। लेकिन इन सब के बीच में पिसने वाला सिर्फ छात्र बन जाता है। अभी बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने 2014 में भर्ती प्रक्रिया निकाला था, जो आज तक संपन्न नहीं हो पाया है। इसका जवाब देने के लिए कोई मौजूद नहीं है, किसी को नहीं पता कि इसका दोषी कौन है। आगे कब तक परीक्षा लिया जाएगा इसका भी किसी को कुछ नहीं पता है। बाकी BPSC परीक्षा की तारीखों का ऐलान कब करता है उसके बारे में जो भी अपडेट आएगा उसे हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। वैसे बिहार में जब सात सात साल पुराने एग्जाम बाकी है तो इसको लेकर कुछ भी बोलना जल्दबाजी ही होगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं अमन शर्मा और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।